हेलो एवरीवन, TECHNOPEDIA का स्वागत है। मेरा नाम है आसिफ और हम लोग बात करने वाले हैं Motorola की तरफ से एक बहुत अच्छा और एक फ्लैगशिप फोन आने वाला है बहुत जल्द, जिसका नाम है Motorola X40। वैसे यहाँ पे एक फोन नहीं दो फोन होने वाला है, एक तो होगा X40, एक होगा X40 Pro। वैसे ये फोन का स्पेसिफिकेशन सुनाने से पहले एक चीज डिक्लेयर करना चाहते हैं कि Motorola is back to the game, मतलब ये फोन के बाद अब आप कह सकते हैं ऑफिशियली कि Motorola टॉप 5 ब्रांड में से आता है वो, जो कि फ्लैगशिप फोन फ्लैगशिप specs देता है आपको और साथ में एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट देता है जब भी आप कोई फोन परचेज करते हैं तब। तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं इसके अंदर क्या कुछ आने वाला है, क्या कुछ अच्छा है, क्या अच्छा नहीं है, क्या प्रोज है, क्या कौन सा है, कब आएगा, कितना प्राइस में आएगा, सब कुछ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वैसे एक चीज यहाँ पे पहले ही क्लियर करते हैं, वो इसका नाम है। जब ये इंडिया में आएगा तो सेम नाम से लॉन्च नहीं होने वाला। जब इंडिया में आता है तो उसका नाम चेंज हो जाता है एज में, मतलब कि Motorola Edge 40, और इसका जो अपर वेरिएंट है उसका नाम होगा Motorola Edge 40 Ultra। तो चलिए सबसे पहले डिजाइन से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपको लाइट वेट फोन मिलने वाला, प्रीमियम लुक होगा। इसका जो बैक पैनल है वो लास्ट ईयर के जैसा ही है, छोटा मोटा डिफरेंस है, मतलब लास्ट ईयर जो Edge 30 Ultra आया था उसी के जैसे है, बस कैमरा मॉड्यूल थोड़ा सा चेंज है, बाकी कुछ बैक में चेंज नहीं हुआ, लेकिन लुक ओवरऑल प्रीमियम है। तो जब आप इन हैंड लीजिएगा तो वो प्रीमियम फील आपको होगा। और वही डिस्प्ले यहाँ पे आपको नॉर्मल नहीं मिलेगा, वन ऑफ द काइंड है, मतलब ऐसा डिस्प्ले अब तक का किसी में नहीं आया। यहाँ पे आपको 6.7 इंच का क्वाड ओलेड कर्व्ड डिस्प्ले मिल जाएगा। तो इसका मतलब सिंपल है, यहाँ पे आपको दो साइड में कर्व्ड नहीं मिलेगा, चारों साइड में ही आपको 45 डिग्री कर्व्ड डिस्प्ले मिल जाएगा। और उसी के साथ एड ऑन्स में यहाँ पे आपको 165 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल रहा है और साथ में एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी। तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि इस फोन के अंदर का डिस्प्ले कितना डिफरेंट है बाकी सबसे, क्योंकि बाकी सब में आपको सिर्फ दो साइड कर्व्ड मिल रहा है, यहाँ पे आपको चार साइड मिल रहा है, प्लस गेमिंग के लिए 165 हर्ट्ज भी मिल रहा है, प्लस इतना अच्छा आपको क्वालिटी मिल रहा है, इतना बड़ा साइज मिल रहा है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं डिस्प्ले पार्ट में यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला। पर यहाँ पे सिर्फ डिस्प्ले में नहीं, किसी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। प्रोसेसर पे आए तो यहाँ पे आपको एट जेन टू का प्रोसेसर मिलेगा, जो अब तक का सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का। और वही इस प्रोसेसर के साथ आपको जो भी करना है आप इजिली इस फोन के अंदर कर सकते हैं। High end gaming, multitasking, video editing करना है तो वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं, साथ में कोई ग्राफिक्स वाला गेम हो वो भी आप खेल सकते हैं। तो डे टू डे लाइफ में आपको जो भी करना है, क्योंकि एक फ्लैगशिप फोन है तो वहां पे आपको इस फोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। रहा बात कैमरा का, तो बैक में आपको ट्रिपल कैमरा मिलेगा 50 मेगापिक्सल का, प्लस 50 मेगापिक्सल प्लस 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा बैक में मिलेगा। फ्रंट में आपको 60 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा मिलेगा, जो कि इनफ है, उससे ज्यादा का जरूरत भी नहीं पड़ेगा। यहाँ पे आपको बैक में 4K शूट करके देगा 60 एफपीएस तक का और फ्रंट में 4K शूट करके देगा 30 एफपीएस तक का। पर इस बार जब ये फोन इंडिया में लॉन्च होगा तब देखते हैं क्या ये 8K रिजोल्यूशन के साथ आने वाला है या इस प्राइस के अंदर अभी भी इसके अंदर 4K ही मिलने वाला है हम लोग को। तो ओवरऑल इसका सिर्फ कैमरा मेगापिक्सल पे मत जाइए, ओवरऑल बहुत अच्छा कैमरा इसके अंदर आपको मिलता है। कोई डाउट है तो एज थर्टी या फिर एज थर्टी अल्ट्रा आप जाके देख सकते हैं कैमरा रिव्यू उसका, वहां पे आपको दिख जाएगा कि कैमरा क्वालिटी यहाँ पे आपको मेगापिक्सल के साथ क्वालिटी कितना अच्छा आपको देता है। पर हाँ, एक चीज बोल सकते हैं, लास्ट टाइम के हिसाब से एक अच्छा अपडेट यहाँ पे आपको मिल रहा है। लास्ट टाइम एज थर्टी के अंदर आपको 2 मेगापिक्सल का डेप्थ मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे आपको 12 मेगापिक्सल का बैक में डेप्थ मिल रहा है।
फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल मिल रहा था लास्ट टाइम वाला में, और अभी आपको 60 मेगापिक्सल मिल रहा है फ्रंट में। और वही अगर इन शॉर्ट देखें तो यहाँ पे जो लास्ट टाइम लॉन्च हुआ था एज थर्टी अल्ट्रा, उसी के आसपास का स्पेक्स सब कुछ यहाँ पे आपको मिल रहा है। बस वहां पे आपको प्राइम कैमरा 200 मेगापिक्सल का मिल रहा था, यहाँ पे आपको प्राइम कैमरा सिर्फ 50 मेगापिक्सल का मिल रहा है। नेक्स्ट आते हैं इस फोन का सॉफ्टवेयर पर, जो कि इसका बेस्ट पार्ट है। यहाँ पे आपको M Y U X four point O मिल रहा है बेस्ड ऑन एंड्रॉइड थर्टीन, जो कि लेटेस्ट है। तो Android thirteen out of the box यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो कि स्टॉक एंड्रॉइड आपको एक्सपीरियंस देने वाला है, क्लीन यूआई के साथ आएगा। तो ये सबसे बेस्ट पार्ट है इस फोन का कि Motorola के अंदर आपको कोई भी बग या कोई भी आपको एक्स्ट्रा ऐप डाउनलोडेड नहीं मिलता है। तो चलिए अब नेक्स्ट आते हैं इस फोन का बैटरी पार्ट पर। तो यहाँ पे एक छोटा सा कंफ्यूजन है कि पाँच हज़ार एम एच का बैटरी तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन चार्जर जो स्पीड मिलने वाला है वो क्या 68 वॉट का होगा या 120 वॉट का होने वाला है, वो अभी तक क्लियर आउट नहीं है। पर वैसे आपको दोनों में से कोई भी मिले कोई प्रॉब्लम नहीं है। 68 भी फास्ट चार्ज करके ही आपको देगा और 120 भी आपको थोड़ा सा फास्ट चार्ज करके ही देगा। तो दोनों में से कोई भी आएगा कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। सबसे अच्छा बात यह है कि ये दोनों आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चलिए अभी इस फोन के बारे में इन डिटेल तो सब कुछ बता दिए, लेकिन छोटा मोटा दो तीन चीज बता देते हैं। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलने वाला, डुअल स्पीकर मिलेगा जो कि डॉल्बी एटमॉस के साथ आएगा। यहाँ पे आपको L P D D R five आने वाला है, U F S three point one मिलने वाला है, साथ में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा। ओवरऑल 3.5 एम एम जैक आपको नहीं मिलने वाला। तो चलिए अब तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब फोन इन हैंड आएगा तो क्या सब स्पेसिफिकेशन के साथ आने वाला है। मतलब एक प्रीमियम क्वालिटी फोन आपको इस बार मिलने वाला है। कैमरा से, बैटरी से लेके डिस्प्ले से लेकर के ओवरऑल प्रोसेसर सब कुछ टू दी टॉप नॉच आपको मिलने वाला है यहाँ पे। तो प्राइसिंग पे अब आते हैं, तो यहाँ पे जो इसका बेस प्राइस होने वाला है वो होगा eight G B RAM one twenty eight G B, जो कि मेरे ख्याल से fifty five to sixty K के अंदर आएगा, मतलब fifty five thousand to sixty thousand के अंदर आपको स्टार्टिंग होने वाला है। पर यहाँ तक बात खत्म नहीं होता, ये स्टार्टिंग वेरिएंट है। इसके बाद आपको एट जीबी के बाद बारह जीबी, बारह जीबी के बाद अठारह जीबी भी होने वाला है। तो जो सिक्सटी के से स्टार्टिंग है, मतलब सिक्सटी थाउजेंड से जो स्टार्टिंग है वो सेवेंटी एट्टी थाउजेंड तक का मैक्स आउट जा सकता है। और वही स्टोरेज में भी आपका एक एक करके बढ़ेगा। सबसे बेस वेरिएंट जो आपको बताया eight G B one twenty eight G B वो इसका बेस है। उसके बाद आपको वन ट्वेंटी एट के बाद टू फिफ्टी सिक्स मिलेगा, टू फिफ्टी सिक्स के बाद पाँच सौ बारह जी बी भी मिल जाएगा। तो चलिए अब आपको ये बता देते हैं कि ये लॉन्च कब होने वाला है। तो ये जो ग्लोबल लॉन्च होगा वो इसका दिसंबर एंड में होगा, लेकिन क्या ये इंडिया में दिसंबर एंड में आएगा तो मेरे ख्याल से एक दो हफ्ता या तीन हफ्ता लेगा। जनवरी का मिड के अंदर ये इंडिया के अंदर आ जाएगा। सो गाइस यहाँ पे इन शॉर्ट बता रहे कि ये फोन आपको अभी परचेज कर लेना है या फिर थोड़ा सा वेट करना है, तो थोड़ा वेट कर लीजिए, क्योंकि वैसे भी जनवरी एंड टू मिड फरवरी के अंदर बहुत सारा और फ्लैगशिप फोन आने वाला है। तो वहां पे कंपेयर करने वाले कि कौन सा अच्छा है, कौन सा वैल्यू फॉर मनी फोन है, कौन सा बेस्ट आपको स्पेक्स दे रहा है प्राइस के अंदर, ताकि आप अपना पैसा सही फोन के अंदर लगाएं। तो उस टाइम में जब सब फोन आ जाएगा तब इन शॉर्ट कंपेयर कर लेंगे और तब one of the best phone जो होगा आप वो परचेस कर लीजिएगा। तो अभी के लिए थोड़ा सा वेट कर लीजिए। पर एक चीज से वेट मत करिए, वो नीचे का सब्सक्राइब बटन टिपने में, तो जाइए नीचे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करिए, कोई क्वेरीज हो, कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो तो नीचे जाके कमेंट करिए, शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स और फैमिलीज को जो कि फोन के लिए इंतजार कर रहे हैं, खास करके एक फ्लैगशिप फोन के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, stay safe.